जिस तरह से आपके कंप्यूटर में प्रोग्राम्स होते हैं उस तरह से वेबसाइट के भी प्रोग्राम बन चुके हैं। पहले ये होता था कि वेबसाइट स्टैटिक एच टी एम एल में बनाई जाती थी। स्टैटिक एच टी एम एल का मतलब ये है कि हर पेज एच टी एम एल में डेवलपर लिखता था और वो वेबसाइट पेज पे पेज बनती थी। लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजीज एडवांस हुई, सी एम एस भी डेवलप हो गए, बहुत सारे प्रोग्राम्स भी डेवलप हो गए और अब सी एम एस जो हैं वो एक स्टैंडर्ड बन चुके हैं। अगर आपने कोई वेबसाइट बनानी है तो ज़्यादातर लोग सी एम एस को पसंद करते हैं। सी एम एस का मतलब ये है कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। ये करता क्या है? सी एम एस एक प्रोग्राम है जिसमें आपको ये बता दिया जाता है कि आप यहाँ से लॉगिन करेंगे, आप यहाँ से पोस्ट क्रिएट करेंगे और पोस्ट क्रिएट करने के लिए यहाँ टाइटल लिखेंगे, यहाँ बॉडी लिखेंगे और उसके बाद आप पब्लिश कर देंगे। जब वो पब्लिश हो जाएगा तो वो एक थीम के तहत एक जगह पे जाके पोस्ट हो जाएगा, जिसमें आपको ये ध्यान करने की ज़रूरत नहीं है कि उसका डिज़ाइन कैसा है, क्योंकि आपने पहले से ही उसका डिज़ाइन बनवा कर किसी डेवलपर से या अपनी थीम इंस्टॉल कर ली है तो वो डिज़ाइन वैसा ही नज़र आएगा जैसा वो आपने एक दफ़ा देखा था। आप जब भी उसको अपडेट करेंगे वो चलता है, वो वैसे ही डिज़ाइन में चलता चला जाएगा। इससे फ़ायदा ये हुआ कि इससे वेबसाइट जो बड़ी थी, मतलब हज़ारों की तादाद में अगर पेजेस की बात करें, अगर आप कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट देखें तो उनमें हज़ारों की तादाद में पेजेस होते हैं। उनको अगर एक एक करके मैनेज करें तो टोटली इनकन्वीनियंट, मतलब कि बिल्कुल ही नामुमकिन सी बात हो गई थी कि इतने बड़ी वेबसाइट्स को मैनेज कैसे किया जाए। तो सी एम एस का असल में ईजाद वहीं से हुआ और सी एम एस अब ये करते हैं कि आपको वेबसाइट मैनेज करने के लिए और वेबसाइट को अपडेट करने, उसमें पेजेस डिलीट करने और उसमें नए पेजेस ऐड करने, ये सब चीज़ें बड़ी आसान हो गई हैं। सो इन सब सी एम एस में एक बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि नॉन टेक्निकल लोग, यानी कि हमारे जैसे लोग जो कि seo या marketing से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनका कोडिंग से ताल्लुक़ नहीं है, वो लोग भी अब वेबसाइट मैनेज कर सकते हैं, वेबसाइट बना भी सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी समझ ज़्यादा आ जाए सी एम एस की। लेकिन अगर आपको बस इतनी समझ आ जाए कि सी एम एस चलाना कैसे है तो आप अपनी seo अच्छी कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास कंट्रोल होगा कि कब आपने कंटेंट अपडेट करना है, कब आपने कंटेंट डिलीट करना है या कब आपने कंटेंट नया क्रिएट करना है। सो दुनिया में तकरीबन आ, कुछ बड़े सी एम एस हैं जो अब बहुत तेज़ी से पॉपुलर हो रहे हैं। उनमें कुछ के नाम तो ये हैं, फॉर एग्जांपल जूमला, WordPress, प्रेस्टाशॉप, मैजेंटो, और ये डिफरेंट सी एम एस ये डिफरेंट पर्पज़ को फुल फुलफ़िल करते हैं। तो मिसाल के तौर पर अगर आपको एक आम सी वेबसाइट बनानी है, मतलब आम वेबसाइट से मुराद जिसमें दस, पंद्रह, बीस या सौ पेजेस हैं, तो आप WordPress का इंतखाब कर सकते हैं।
अगर आपको बड़ी वेबसाइट बनानी है, जिससे कि अगर आपको हज़ारों की तादाद में प्रोडक्ट्स डालनी है, तो आप मैजेंटो के लिए जाएंगे, क्योंकि मैजेंटो बेसिकली ई कॉमर्स वेबसाइट्स यानी कि उन वेबसाइट्स के लिए बना है जो नेट पे अपनी प्रोडक्ट्स बेचना चाहती हैं। उस उन वेबसाइट की खासियत ये है कि वो आपके यूज़र डेटाबेस मेंटेन करते हैं, आपकी सेल्स मेंटेन करते हैं, किसने क्या बाय किया, कब बाय किया और वो पेमेंट गेटवे कहाँ क्या लगाया, ये सब चीज़ें डिफरेंट C M S S handle करते हैं। seo में हमें जो बेनिफिट मिलता है वो WordPress से मिलता है। WordPress अब तक का सबसे बेहतरीन S E O C M S बन चुका है। उसकी रीज़न ये है कि WordPress को चलाना बहुत आसान है और इसके डेवलपमेंट सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हज़ारों की तादाद में डेवलपर जो हैं वो इसके ऊपर डेवलपमेंट कर रहे हैं। अगर हम स्टैट्स देखें तो सी एम एस की रेस में WordPress जीत चुका है और ये अब तक का सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला WordPress है। लेकिन अगर मैं टोटल टेक्नोलॉजी की बात करूं, जिसमें स्टैटिक और नॉन स्टैटिक दोनों वेबसाइट्स की हम बात करें, तो तकरीबन आधी वेबसाइट्स दुनिया में अभी भी किसी सी एम एस पर नहीं आई। लेकिन अगर आप सी एम एस की बात करें तो WordPress सबसे बेहतरीन है और मैं भी रिकमेंड करूँगा, बल्कि हम सब जो marketing की फील्ड में हैं, हम सब WordPress को इसलिए प्रेफर करते हैं कि इसमें प्लगइन की सपोर्ट, थीम की सपोर्ट और अगेन marketing के जो फीचर्स हैं वो बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। तो अगर आपने वेब, कोई वेबसाइट सीखनी है तो आप WordPress से स्टार्ट करें, आप WordPress को मज़ीद सीख भी सकते हैं, लेकिन अगर आप WordPress ना भी सीखें तो, तो इतना ज़रूर सीखें कि आप seo अच्छी कर सकें। सो, अगर आप digiskills में courses ले ही रहे हैं तो हमारे इस इन courses में एक कोर्स WordPress के ऊपर भी है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि जब आप seo सीख लें तो आप WordPress भी सीखें, ताकि आपको आसानी हो वेबसाइट मैनेज करने में, क्योंकि अगेन अगर आपने seo अच्छी करनी है तो आपको वेब डेवलपमेंट थोड़ी सी आ जानी चाहिए और WordPress बहुत ही आसान है। अगर आप सीखना चाहें तो digiskills में WordPress का भी एक कोर्स अवेलेबल है, आप उसमें उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं।